नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। देखिए दोस्तों, आपको पता है कि हमने RPSC 1st grade के जो टेस्ट पेपर की सीरीज शुरू कर रखी है उसको कंटिन्यू करते हैं और आज का जो लेसन है उसको अपन शुरू करते हैं। कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का संग्रह किया है, उसके बारे में देखिए बात करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, बिना अनुमति के कितने दिन संसद में अनुपस्थित रहने पर किसी सांसद को अयोग्य घोषित किया जा सकता है? तो देखिए कितने दिन की अवधि, 60 दिन तक बिना किसी अनुमति के कोई सांसद है वो संसद में अगर अनुपस्थित रहता है तो उसे अपने पद से उसको अयोग्य घोषित कर दिया जाता है। इसलिए 60 दिन क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, स्पीकर के पद के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है। देखिए स्पीकर के पद के संबंध में आपको चार कथन दे रखे हैं और कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है। तो देखिए इनमें से जो सही कथन है वो मैं आपको बता देता हूँ। यदि वह त्यागपत्र देना चाहे तो अपना त्यागपत्र है वो उपाध्यक्ष को संबोधित करेगा। ये कथन है वो आपको स्पीकर से संबंध में सही दे रखा है, इसलिए ऑप्शन जो आपको फोर्थ है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, संसद में महाभियोग की कार्रवाई प्रारंभ होने के पूर्व ही किस न्यायाधीश ने अपना त्यागपत्र दे दिया था? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन से न्यायाधीश थे? पी डी दिनकरन थे। पी डी दिनकरन वो न्यायाधीश थे जिन्होंने संसद में महाभियोग की कार्रवाई प्रारंभ होने से पूर्व ही अपना त्यागपत्र दे दिया था, P D Dinakaran. Next question आपको दे रखा है, भारत में निर्वाचनों का अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण किस में निहित है? तो देखिए ये किसके अंतर्गत निहित है? भारतीय निर्वाचन आयोग के अंतर्गत निहित है। भारत में निर्वाचनों का अधीक्षण, निर्देशन और जो नियंत्रण है वो भारतीय निर्वाचन आयोग में निहित है। नेक्स्ट दे रखा है, संवैधानिक सुरक्षा की कौन सी धारा लोक सेवकों को सुनिश्चित करती है? तो देखिए धारा नंबर जो अनुच्छेद है 311, वो संवैधानिक सुरक्षा की अनुच्छेद 311 है वो लोक सेवकों को सुनिश्चित करता है। नेक्स्ट दे रखा है, राजस्थान पर्यटन एवं भारतीय रेल द्वारा पैलेस ऑन व्हील्स की ही तरह एक और ट्रेन हाल ही में प्रारंभ की गई है। इस ट्रेन का आपको नाम बताना है। तो देखिए पैलेस ऑन व्हील्स की तरह ही royal Rajasthan on wheels train है वो हाल ही में राजस्थान पर्यटन और भारतीय रेल के द्वारा प्रारंभ की गई है। इसलिए ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है कौन सा सही सुमेलित है। आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से कौन सा सही सुमेलित है वो बताना है। तो देखिए डेजर्ट सर्किट के अंतर्गत बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर और बाड़मेर आते हैं। फिर देखिए बालाजी सर्किट के अंतर्गत जयपुर सामोद, चूरू सालासर, अलवर पांडुपोल और दौसा मेहंदीपुर बालाजी, यह बालाजी सर्किट में है। कृष्णा सर्किट के अंदर गोविंद देव जी का, गलता जी का, खाटू श्याम जी का और श्रीनाथ जी का मंदिर। फिर एडवेंचर टूरिज्म के अंतर्गत जयपुर, जोधपुर और अजमेर, चारों आपको इसमें योग्य है वो बिल्कुल सही दे रखे हैं। इसलिए आपको कौन सा ऑप्शन दे रखा है चारों वाला, इसमें ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है 1 2 3 4, ये क्या होगा इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट दे रखा है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है और एक तरफ आपको वस्त्र के उद्योग दे रखे हैं, सीमेंट के, रसायन के और इंजीनियरिंग के, इस तरीके से उद्योग दे रखे हैं और उनका केंद्र है वो कहाँ पर है वो आपको बताना है और नीचे कूट दे रखे हैं और कूट के आधार पर आपको चयन करके बताना है। तो देखिए वस्त्र जो उद्योग है उसका केंद्र कहाँ पर है, विजयनगर में है। वस्त्र उद्योग है विजयनगर में है। फिर सीमेंट है तो सीमेंट का है मोडक में। फिर रसायन है तो रसायन का है गड़ेपान के अंतर्गत और इंजीनियरिंग का कहाँ पर है, भरतपुर में। तो तीन चार और दो एक, ये आपको कौन से ऑप्शन दे रखा है, देखिए तीन चार दो एक आपको फर्स्ट ऑप्शन में ही दे रखा है। ये क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको देखा है राजस्थान की पाकिस्तान के साथ में अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है उसकी टोटल लंबाई है वो कितनी है। तो देखिए एक हज़ार सत्तर किलोमीटर की जो रेड क्लिफ लाइन है भारत की पाकिस्तान के साथ में सीमा निर्धारित होती है। एक हज़ार सत्तर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है घग्गर का जो दोआब मैदान है राजस्थान के हनुमानगढ़ और गंगानगर जिलों में पाया जाता है। वन निम्नलिखित दो नदियों के निक्षेपण से बना है। तो देखिए कौन से दो नदियों के निक्षेपण से जो दोआब का मैदान है वो बना है, तो घग्गर और सतलज नदियों के द्वारा बना है। घग्गर और सतलज क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट आपको दे रखा है किस क्रमांक में इंदिरा और इंदिरा शब्द है युग्म का सही अर्थभेद है। तो देखिए इस इंदिरा का मतलब तो होता है लक्ष्मी और ये जो इंदिरा है वो इंद्र की पत्नी जो सची है उसके बारे में कहा जाता है। तो देखिए लक्ष्मी और इंद्र की पत्नी सची आपको फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है, ऑप्शन जो फर्स्ट है वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है इनमें से शुद्ध शब्द कौन सा है। तो देखिए सारांश लिखा गया और सारांश किस तरीके से लिखा जाता है, सारांश इस तरीके से लिखा जाता है। और ये आपको कौन से ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन नंबर फोर्थ में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है वह दृश्य देख मेरी आंख में आंसू आ गया। यहाँ पर आंख में आंसू नहीं होता, क्या होता है, आंखों में आंसू होता है, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, आंखों आएगा, इसलिए ये आंख है और ये आंखों, यानी कि वचन संबंधी इसमें त्रुटि दे रखी है, वचन संबंधी अशुद्धि दे रखी है, इसलिए वचन संबंधी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। आपको चार वाक्य दे रखे हैं और उनमें बताना है कौन से में अकर्मक क्रिया है। तो देखिए इसमें खाना पकाती है, पत्थर लिखता है, पुल काटती है, लेकिन गाती, क्या गाती है पता नहीं, गाती है। ये ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है इसमें क्या है, अकर्मक क्रिया है। ऑप्शन थर्ड क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है हिंदी समानार्थी नहीं है कौन से विकल्प में, हिंदी समानार्थी नहीं है वो आपको बताना है। तो गजेट का मतलब ये गजट होता है, फिर सप्लीमेंट्री पूरक, एकेडमिक शैक्षणिक, प्रोविडेंट फंड का वेतन निधि मतलब नहीं होता है। ये जो आपको ऑप्शन फोर्थ दे रखा है यही सही समानार्थी नहीं है, ऑप्शन जो फोर्थ है वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको इंग्लिश से रिलेटेड दे रखे हैं, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन.
फिल इन द ब्लैंक्स में इसे दे रखा है Mary is dash than her sisters. तो देखिए Mary is taller than her sisters, ये क्या आएगा इसका राइट आंसर आएगा, कंपेरेटिव डिग्री से रिलेटेड है ये। नेक्स्ट आपको दे रखा है choose the correct antonym of the following word from the given option. Antonym आपको विलोम शब्द बताना है आर्टिफिशियल। तो आर्टिफिशियल का विलोम शब्द क्या होता है सभी को पता है। मार्केट में जो चीज़ मिलती है क्या होती है, एक तो आर्टिफिशियल होती है और एक क्या होती है नेचुरल होती है। तो नेचुरल क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। एक तो आर्टिफिशियल ब्यूटी होती है और एक नेचुरल ब्यूटी होती है, आप काम में भी लेते हो इस वर्ड को। नेक्स्ट आपको दे रखा है which one of the following can be added to the word credible to from a new word. एक नया वर्ड आपको बनाना है और क्रेडिबल वर्ड आपको इसमें जोड़ना है। तो दे कौन से वर्ड में आप जब क्रेडिबल वर्ड जोड़ोगे तो एक नया वर्ड बनेगा। आपने सुना होगा कि इनक्रेडिबल, इनके आगे अगर क्रेडिबल जोड़ दोगे तो इनक्रेडिबल वर्ड बनेगा। और ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है I wish I had seen the show last night, I heard it was dash a good performance. तो I heard it was quite a good performance, quite क्या आएगा इसके अंतर्गत राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट आपको देखा है translation, Hindi translation of the following word given below. Will दे रखा है तो विल का मतलब क्या होता है, वसीयतनामा होता है। विल का मतलब क्या होता है, वसीयतनामा। नेक्स्ट आपको देखा है आई ए एस सी का अधिकृत है, तो आई ए एस सी जो है वो माध्यमिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर से अधिकृत है। ऑप्शन जो आपका सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है राजकीय सेवा में वरिष्ठ अध्यापकों का सेवारत प्रशिक्षण के उद्देश्य से किसकी स्थापना की गई है, तो सी टी ई की स्थापना की गई है, सी टी ई इसका राइट आंसर होगा। फिर आपको नेक्स्ट दे रखा है डाइट संस्थाओं की नोडल एजेंसी है, तो इसकी nodal agency S I E R T है, S I E R T. Next Piramal foundation, R K C L, Vidya Bhavan society, Bharati foundation आदि संस्थानों के द्वारा निम्न में से किसकी सहायता की जा रही है, तो राजस्थान एजुकेशन इनिशिएटिव की सहायता की जा रही है। ऑप्शन जो फर्स्ट होगा वही इसका राइट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट देखा ग्रेस प्रायोजना के भारत सरकार और राजस्थान सरकार के द्वारा जिस अनुपात में वित्तीय सहायता प्राप्त होती है वो कौन सी है, तो देखिए इसमें ग्रेस योजना के अंतर्गत भारत सरकार के द्वारा तो 80% और राजस्थान सरकार के द्वारा 20%, ये जो अनुपात है इसमें सहायता है वो प्राप्त हो रही है। ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बताना है एक कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय दे रखा है, इनमें से कौन सा इसमें सही नहीं है वो आपको बताना है। देखिए ये केवल S C S T O B C अल्पसंख्यक और गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों की बालिकाओं के लिए चलाई जा रही है, बिल्कुल सही दे रखा है। शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों के लिए योजना है वो चलाई जा रही है। नेक्स्ट है ये विद्यालय कक्षा छः से लेकर आठ तक संचालित है, जिन्हें राज्य सरकार ने राजकीय बालिका उच्च प्राथमिक विद्यालयों के समकक्ष घोषित कर दिया है, ये भी सही दे रखा है। नेक्स्ट है इन विद्यालयों के केवल 11 से लेकर 14 वर्ष तक की आयु वर्ग की जो बालिकाएं हैं वो ही इसमें प्रवेश पात्र रख सकते हैं, इससे अधिक उम्र की नहीं। ये इसमें गलत दे रखा है। आपको इसमें बताना था कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, राज्य की शिक्षा के क्षेत्र में स्वशासी अभिकरणों का चयन करते हुए सही सेट या समुच्चय की पहचान कीजिए। तो देखिए स्वशासी अभिकरणों का चयन करने के संबंध में राजस्थान मदरसा बोर्ड और राजस्थान पाठ्य पुस्तक मंडल, ये ऑप्शन क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट आपको दे रखा है, संयुक्त राष्ट्र ने उन्नीस सौ छियासी में अंतर्राष्ट्रीय शांति वर्ष में भारत स्काउट्स और गाइड्स को इस मानद रूप में चयनित किया है। तो देखिए इसको शांति दूत के रूप में चयनित किया है। ऑप्शन जो आपको सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है शीलम परम भूषणम, ये जो वाक्य है किन स्कूलों का आदर्श वाक्य है? तो ये मिलिट्री स्कूलों का आदर्श वाक्य है। ऑप्शन सेकंड है वो इसका राइट आंसर होगा। निम्न में से किस स्कूल का मुख्य उद्देश्य रक्षा अकादमी हेतु छात्रों को तैयार करना है? तो सैनिक स्कूल का मुख्य उद्देश्य यही होता है, रक्षा अकादमी के लिए जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको तैयार करना। नेक्स्ट आपको देखा है पब्लिक स्कूल की विशेषता नहीं है, कौन सी विशेषता पब्लिक स्कूलों की नहीं होती है? तो देखिए आम जनता के विद्यालय ये है वो पब्लिक स्कूलों की विशेषता नहीं होती है। ऑप्शन जो थर्ड है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है राज्य सरकार के द्वारा जो चलाए जा रहे अंग्रेजी माध्यम वाले विद्यालय हैं जो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से मान्यता प्राप्त हैं, उत्कृष्ट केंद्र के रूप में ये स्थापित हुए हैं, वो कौन से हैं? तो देखिए स्वामी विवेकानंद राजकीय मॉडल स्कूल के नाम से वो संचालित हुए हैं। ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट दे रखा है निम्न युग्मों या जोड़ों में से कौन सा एक मेल नहीं खाता है वो आपको बताना है। तो देखिए इसके अंतर्गत ई गवर्नमेंट और निर्णय ये जोड़ा है वो मेल नहीं खाता है, बाकी सभी जोड़े हैं वो इसमें सुमेलित हैं। ऑप्शन फोर्थ इसका आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है निम्न में से कौन सा सही नहीं है, ई मित्र के बारे में बताना है कि कौन सा इसमें जो कथन है वो सही नहीं दे रखा है। तो देखिए ई गवर्नेंस की एक योजना है ई मित्र, बिल्कुल सही दे रखा है। ग्रामीण क्षेत्र केंद्रित योजना है, बिल्कुल गलत है, ये तो शहरों में भी केंद्रित है ई मित्र की। मोहल्ले के लोगों के लिए है, बिल्कुल लोगों के लिए है, साधारण लोगों के लिए भी है, बिल्कुल है। ऑप्शन जो आपको इसमें सेकंड दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये इससे सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट आपको दे रखा है निम्नलिखित कथनों के ऊपर विचार करना है। दो कथन आपको इसके अंतर्गत दे रखे हैं और बाद में बताना है कि कौन सा कथन आपको इसमें सही दिया गया है। देखिए शिक्षा का जो अधिकार है आरटीई अधिनियम के अनुसार किसी राज्य में शिक्षक के रूप में नियुक्त होने हेतु अर्ह होने के लिए किसी व्यक्ति से संबंधित राज्य अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित न्यूनतम योग्यता का होना आवश्यक है। यह कथन आपको इसमें गलत दे रखा है। नेक्स्ट है आरटीई अधिनियम के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षण हेतु किसी अभ्यर्थी के लिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के दिशा निर्देशों के अनुरूप लिए गए राजस्थान जो अध्यापक अर्हता परीक्षण है उसमें उत्तीर्ण होना आवश्यक है। ये कथन आपको इसमें सही दे रखा है। ऑप्शन जो आपको इसमें दे रखा है सेकंड कथन सही है, इसका मतलब केवल दो वाला ऑप्शन है, केवल दो वाला सेकंड ऑप्शन में ये क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है एक दुकानदार ने दो मोबाइल बेचे, और दो मोबाइल कुछ इस तरीके से बेचे कि एक मोबाइल की बिक्री के ऊपर तो उसे बीस प्रतिशत का लाभ हुआ, लेकिन दूसरे मोबाइल की बिक्री पर उसे क्या हुआ, बीस परसेंट की हानि हुई। अब आपको बताना है कि शुद्ध लाभ हुआ या फिर शुद्ध हानि हुई, तो वो कितनी हुई। देखिए चौबीस सौ रुपये में उसने दोनों बेचे, देखिए चौबीस सौ रुपये में दोनों बेचे तो एक के ऊपर तो क्या होगा, बीस परसेंट का यहाँ पर लाभ दे रखा है, यानी चौबीस सौ और सौ बटा एक सौ बीस। तो यहाँ से जब आप इसको निकालोगे तो ये बारह दूनी चौबीस, जीरो और ये कितना आएगा, दो हज़ार आएगा, दो हज़ार रुपये आएगा। बाद में दूसरे को भी चौबीस सौ रुपये में बेचा और इसके ऊपर बीस रुपये की हानि हुई, बीस रुपये की हानि हुई तो अस्सी आ जाएगा। और बाद में ये आठ तिया चौबीस और ये दो जीरो और एक जीरो यहाँ वाली, तो ये कितना आ गया, तीन हज़ार रुपये आ गया। तो दो हज़ार और तीन हज़ार टोटल कितने आ गए, पाँच हज़ार रुपये आ गए। अब चौबीस सौ रुपये में प्रत्येक को बेचा था, इसलिए चौबीस सौ रुपये तो ये और चौबीस सौ रुपये ये, यानी कि अड़तालीस सौ रुपये में टोटल बेचा था। और पाँच हज़ार रुपये यानी कि दो सौ रुपये की क्या हुई, इसको हानि हुई, इसलिए दो सौ रुपये क्या हो जाएगा इसका, दो सौ रुपये की हानि इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में अपन ने बात की है। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और ये सीरीज आगे इसी तरीके से जारी रहेगी। इसलिए चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ में घंटे के आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको समय समय के ऊपर पहुँचते रहें।